जीरो एक्सपीरियंस वाला व्यक्ति कभी भी business नहीं करता। कस्टमर को कैसे डिफाइन करना है कि राइट कस्टमर कौन है, और जिनके ब्रांड नहीं है वो भी करोड़ों की सेल कर रहे हैं। एक आदमी से मिलते हो सेल करते हो, दुनिया में जितने आदमी से मिलोगे सेल करोगे ही करोगे। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और आप जानते हैं कि हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग, और पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। लेकिन मेरे जीवन की शुरुआत एक स्मॉल स्केल कोचिंग इंस्टीट्यूट से हुई थी और लाइफ में टर्निंग पॉइंट आते गए और हम नेक्स्ट लेवल चलते चले गए। बहुत जल्द हमारी कंपनी आईपीओ में लिस्ट होने वाली है। अब इस पूरी जर्नी में जो भी एक्सपीरियंस मैंने ग्रैब किया वो सारा एक्सपीरियंस मैं आपको देने वाला हूं मेरी इस सीरीज में। और इस सीरीज का नाम है how to build zero to one crore per month business. ऐसा क्या करें कि हम हर महीने कम से कम एक करोड़ का business करें और शुरुआत जीरो से करनी है। अगर आप मेरे साथ इस सीरीज में बने रहना चाहते हैं और सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं और आप भी अपने सपनों को साकार करते हुए आईपीओ लिस्टेड कंपनी तक पहुंचना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि हर हफ्ते हम लेके आने वाले हैं इस चैप्टर की नेक्स्ट video, जिसमें बात करेंगे कि zero to one crore per month business तक हम कैसे पहुंचे। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि business में ग्रोथ के लिए ना business की राइट स्ट्रेटेजी, प्लानिंग और बिलीफ होना बहुत जरूरी है। अगर आपको अपने आप पर विश्वास ही नहीं है ना तो आप चीज़ों को हासिल भी नहीं कर सकते। तो आपको ये विश्वास करना होगा कि चाहे आज मैं जीरो पर स्टैंड करता हूं, मुझे एक करोड़ Per Month के business पर पहुंचना है। और जिस दिन आपका belief system zero to one crore turnover के business पर पहुंच जाएगा ना Per Month, उस दिन आप बिलीव कर पाएंगे कि Per Month टेन करोड़ का business कैसे करते हैं, Per Month हंड्रेड करोड़ का business कैसे करते हैं। पर कहते हैं ना कि बड़े सपनों की बात समझने से पहले जो पहला टारगेट हम बनाएं उसको अचीव करें, और उसको अचीव करने के लिए जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए, जो भी ट्रेनिंग चाहिए, जो भी टूल्स एंड इक्विपमेंट चाहिए, जो भी नॉलेज चाहिए, जो भी सिस्टम चाहिए, मैं सारा आपको बताने वाला हूं, क्योंकि प्रैक्टिकल लाइफ में मैंने वही इंप्लीमेंट किया है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस सीरीज को, और सीरीज का नाम है how to build zero to one crore per month business. कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप किस परिस्थिति में हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप किस परिस्थिति में हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आपका माइंडसेट क्या है और भविष्य में आप कहाँ जाना चाहते हैं। तो मैंने अभी ट्रैक को थोड़ा सा बाउंड किया है, कहते हैं ना स्काई इज द लिमिट, लेकिन फिर भी हमने एक लिमिट बनाई कि जीरो टू वन करोड़ पहुंचेंगे, फिर नेक्स्ट स्टेप, फिर नेक्स्ट स्टेप, फिर नेक्स्ट स्टेप, और एक दिन हम आईपीओ लिस्टेड कंपनी जरूर बनेंगे। सबसे पहले हम फर्स्ट चैप्टर की बात करेंगे। फ्रेंड्स, क्या होता है कि हर व्यक्ति के मन में ना कुछ मिथ होते हैं, कुछ बिलीफ सिस्टम में ऐसी बातें फीड हो जाती हैं जिससे वो मान ही नहीं पाता कि क्या ऐसा संभव है। लेकिन एक बार अगर आपके मिथ टूट जाएं तो आप आसानी से अपने बिलीफ सिस्टम को स्ट्रांग बना सकते हैं। क्योंकि बचपन से ही हमें गाइड किया होता है कि अरे यार कैसे भी पच्चीस तीस हज़ार की नौकरी मिल जाए तो जीवन सफल हो जाएगा, पचास साठ हज़ार रुपये महीना कमा लें तो लाइफ सेट हो जाएगी, सरकारी नौकरी लग जाए तो सब कुछ व्यवस्थित हो जाएगा, एक छोटा सा business हो जाए तो हम अपने सपनों को पूरा कर पाएंगे। फ्रेंड्स, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में क्या परिस्थिति है, हमें कहाँ पहुँचना है, उसके लिए बिलीफ सिस्टम को चेंज करना है। तो मिथ क्या है? मेरा आपसे ये प्रश्न भी है कि अगर आपके मन में कोई भी ऐसा मिथ है ना तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, क्योंकि इससे अगली वीडियो में हम उस मिथ को ब्रेक करेंगे। तो पहला मिथ क्या है उसको समझने से पहले मैं एक एग्जाम्पल आपको बताता हूँ। एक व्यक्ति एक टेलर के पास गया और बोला कि सर सूट लेंथ मेरे पास है, आपको मेरे लिए एक नया सूट सिलना है, बताइए क्या आपके चार्जेस हैं। तो टेलर ने कहा कि भाई एक नए सूट को सिलने के लगभग दो हज़ार रुपये में चार्ज लेता हूँ। तो उसने कहा यार दो हज़ार, कपड़ा तो मेरा पंद्रह सौ का आया है, ये तो बड़ा महंगा हो गया। घर वापस चला गया, सोचने लगा। फिर उसको याद आया उसके पापा का सूट एक रखा हुआ है। दर्जी के पास फिर से गया और बोला कि टेलर मास्टर साहब मेरे पास एक सूट रखा हुआ है जो सिला हुआ है, मेरे फादर का है, थोड़ा सा ओवर साइज है, आप अगर उसको मेरी साइज़ का बनाएंगे तो क्या चार्जेस लेंगे। तो टेलर ने कहा कि भाई उस सूट को ठीक करने के मैं लूँगा तीन हज़ार रुपये। तो लड़का सोचने लगा यार नए सूट को सिलने के दो हज़ार और पुराने को ठीक करने के तीन हज़ार। तो टेलर ने कहा नए को सिलना बहुत आसान है, पुराने वाले को पहले खोलना पड़ेगा, सीधा करना पड़ेगा, नई कटिंग करनी पड़ेगी, तब सिलना पड़ेगा, मतलब उसमें काम ज़्यादा है। जिन लोगों के मन में ये मिथ बने हुए हैं ना, उन लोगों के मन में से मिथ दूर करना पहला अपने आप में एक काम है और बाद में नया बिलीफ सिस्टम जनरेट करना दूसरा काम है। तो आइए बात करते हैं वो मिथ कौन-कौन से हैं और उन मिथ में से कौन सा मिथ आपके माइंड में, ये मुझे ज़रूर बताना, ताकि अगली वीडियो में आपके सवालों को, आपके जवाबों को भी मैं आसानी से दे सकूं। तो सबसे पहले मिथ क्या है, business करने के लिए आपके पास तीन से पाँच ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जीरो एक्सपीरियंस वाला व्यक्ति कभी भी business नहीं करता। तो मैं इस बात का प्रत्यक्ष उदाहरण हूं, मैंने अपनी लाइफ में कभी जॉब नहीं की, डायरेक्ट business से ही शुभारंभ किया। पहले वो business कोचिंग एकेडमी का था, प्रोफेशनल था, लेकिन बाद में धीरे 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 हम इंडस्ट्री चेंज करते गए और मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री में आए। तो ये एक बहुत बड़ा मिथ होता है। अगर आपके मन में मिथ है तो उसके बारे में ज़रूर लिखें। और ये बात आपको किसने बताई थी, किसने समझाई थी कि business करना है तो भैया पहले एक्सपीरियंस कर लेना। और कुछ लोग सोचते हैं कि business करने के लिए जॉब कर लूँगा तो एक्सपीरियंस मिल जाएगा। फ्रेंड्स, आप किसी भी business में जब जॉब करेंगे तो business का नहीं, जॉब का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। तो business करने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए, ये आपका एक बिलीफ होता है, कई लोगों का मिथ होता है, इसके बारे में मुझे लिखकर बताएं। दूसरा, ह्यूज सेटअप रिक्वायर्ड है। अरे सर, पाँच दस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये महीने तक कमाने के लिए ही बहुत अच्छा investment चाहिए होता है, और आप बात कर रहे हैं one C R per month business के बारे में, तो इसके लिए तो बहुत बड़ा सेटअप चाहिए। मैं अगली वीडियो में मिथ आपका ब्रेक करूंगा कि बहुत बड़े business करने के लिए भी बहुत कम छोटे सेटअप चाहिए होते हैं। अच्छे अच्छे एग्जाम्पल भी बताऊंगा और लाइफ में आप उस एग्जाम्पल को कोरिलेट भी कर पाएंगे। अगर आपके मन में भी मिथ है तो मुझे कमेंट में लिखें क्या इसके बारे में आप सोचते हैं। हाई वर्किंग कैपिटल चाहिए, कहते हैं ना कि पैसे का काम तो पैसे से होता है, ऐसा नहीं है। पैसे का काम तो नेटवर्क से भी होता है, पैसे का काम तो माइंड से भी होता है, पैसे का काम तो सिस्टम से भी होता है। तो हाई वर्किंग कैपिटल चाहिए, ये बहुत बड़ा प्रश्न काफ़ी लोगों के मन में होता है। यदि आपके मन में भी यह प्रश्न है तो इसके बारे में मुझे लिखकर बताओ, एक्सप्लेन करो कि क्या सोचते हैं इसके बारे में आप। Next, big investment. High working capital का मतलब पैसे का रोटेशन, रेगुलर सेल परचेज करने के लिए, मंथली एक्सपेंसेस को पूरा करने के लिए। लेकिन बिग investment का मतलब इस सेटअप को ही अगर तैयार करें तो बहुत बड़ी पूंजी लगेगी।
फ्रेंड्स, अगर बहुत बड़ी पूंजी से business शुरू होता ना तो शायद आज मैं मेटास ओवरसीज लिमिटेड का सीईओ नहीं बन पाता और इतनी बड़ी इंडस्ट्री क्रिएट नहीं कर पाता, क्योंकि मुझे पता था कि छोटी छोटी investment से हम business में नेक्स्ट लेवल जा सकते हैं। तो अगर बड़ी investment चाहिए, ऐसा प्रश्न आपके मन में है तो किस बात को लेकर है, किस एग्जाम्पल को लेकर है, मुझे एक्सप्लेन करके बताएं। फ्रेंड्स, मैं बार बार आपसे कह रहा हूं एक्सप्लेन करके बताएं, क्योंकि आगे वाले जितने भी चैप्टर्स हैं वो आपके द्वारा दिए गए कमेंट्स के आधार पर ही डिजाइन होंगे कि उन सवालों के जवाब आपको अगली वीडियोस में मिल जाएं। नेक्स्ट, बिग टीम, बहुत बड़ी टीम चाहिए। ये भी प्रश्न बहुत लोगों के मन में होता है। कुछ लोग कहते हैं सर मैं डेढ़ दो लाख रुपए महीने का business करता हूं और मेरे पास बीस लोगों की टीम है। कोई कहता है मैं दस लाख का business करता हूं, मेरे पास पचास लोगों की टीम है। कोई कहता है मैं एक करोड़ का business करता हूं, मेरे पास सौ लोगों की टीम है या बीस लोगों की टीम है। बड़ी टीम चाहिए, ये एक बहुत बड़ा मिथ है, क्योंकि हम ऐसा ही देखते आ रहे हैं, ऐसे ही सुनते आ रहे हैं, ऐसे ही समझते आ रहे हैं और हमने बिलीफ सिस्टम में मान लिया है कि बड़ी टीम नहीं होगी तो एक करोड़ का business नहीं होगा per month. Well known brand, ये भी बहुत बड़ा प्रश्न लोगों के मन में रहता है कि भैया अगर ब्रांड ही नहीं है तो आपका माल खरीदेगा कौन, ब्रांड ही नहीं है तो एक करोड़ तक की सेल कैसे होगी, अगर आपका मार्केट में एस्टेब्लिश ब्रांड नहीं है तो आप business को सेट नहीं कर पाएंगे। तो हज़ारों ऐसे एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ, केस स्टडीज़ के साथ बताने वाला हूँ। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका प्रोडक्ट ब्रांड, आपका नाम मार्केट में है या नहीं, या आप केवल प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं या रॉ मटेरियल के रूप में सप्लाई करते हैं। ब्रांड होना या ना होना कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिनके ब्रांड हैं वो भी करोड़ों की सेल नहीं कर पा रहे और जिनके ब्रांड नहीं है वो भी करोड़ों की सेल कर रहे हैं। ऐसे हज़ारों एग्जाम्पल हैं, ठीक है ना। हाई रिस्क इन business, व्यापार का मतलब बहुत बड़ा रिस्क इन्वॉल्व है, ये प्रश्न भी लोगों के मन में रहता है। फ्रेंड्स, बहुत सारे ऐसे business हैं जो जीरो रिस्क बेस्ड होते हैं। ज़रूरत है तो उस मिथ, उस बिलीफ सिस्टम को तोड़ने की और एक पॉजिटिव बिलीफ सिस्टम जनरेट करने की। इन चीज़ों से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न है, जो भी आप खुल के पूछना चाहते हैं, मुझे ज़रूर लिखें, क्योंकि अपने एक्सपीरियंस के आधार पर यह पूरी सीरीज़ मैं आपकी ज़रूरत के हिसाब से डिज़ाइन कर रहा हूं। रेगुलर आपको वही बात बताऊंगा जो सवाल आप पूछेंगे। सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वरना पता ही नहीं चलेगा नेक्स्ट video कब आया। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो हमें बताता है, वो चैप्टर हमें बताता है journey of zero to one C R per month कैसे होगी। सबसे पहले कहते हैं ना कि बड़े लक्ष्यों को हासिल करने के लिए बड़े लक्ष्य बनाने तो पड़ते हैं पहले। आप जीवन में यदि कोई लक्ष्य नहीं बनाएंगे तो कुछ हासिल भी नहीं करेंगे। यदि आपने लक्ष्य बनाया कि मुझे, मान लीजिए आप दिल्ली रहते हैं और गाजियाबाद जाना है, तो ऐसा नहीं है कि आप जम्मू कश्मीर पहुंच जाएंगे। तो दिल्ली से गाजियाबाद जाने का ही आप ट्रैक बनाएंगे, लेकिन जम्मू कश्मीर का ट्रैक बनाएंगे तो जम्मू, जम्मू कश्मीर तक जाएंगे, यूएस का ट्रैक बनाएंगे तो यूएस तक जाएंगे। तो Goal निर्धारित करना बहुत ज़रूरी है। जैसे हम लोग बॉडी बिल्डिंग करते हैं, आपको तो पता ही है मैंने फैट टू फिट ट्रांसफॉर्मेशन किया, लास्ट वीडियो उठा के देख लें चार पाँच साल पहले कि आपको सारा कुछ पता लग जाएगा।
तो हम लोग क्या करते हैं, 90 डेज ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं फिटनेस में। अब ये जो 90 डेज ट्रांसफॉर्मेशन का फार्मूला है ना, वो आपको एक ट्रैक दे देता है, आपको एक Goal दे देता है, आपको एक मिशन दे देता है, आपको एक विजन दे देता है कि मुझे यार ये हासिल करना है। और उसी के हिसाब से आप अपनी डाइट, अपना वर्कआउट प्लस माइनस करते रहते हैं, बढ़ाते रहते हैं, घटाते रहते हैं, ये सारी चीज़ें रेगुलर होती हैं। ठीक उस तरह से ना business में भी एक Goal बनाया जाता है। हो सकता है कि अभी आपको लग रहा हो कि भाई वन सी आर का जो Goal है, अरे सर ये तो बहुत बड़ा टारगेट आपने दे दिया, अभी तो हम सोच रहे थे पचास हज़ार रुपये महीने की सेल हो जाए, दस बीस हज़ार रुपये महीना बच जाए, पचास साठ हज़ार रुपये महीना हो जाए, एक आधा लाख रुपये महीने का business हो जाए, आपने सीधा 1 करोड़ नहीं, मैंने नहीं कहा कि हम सीधा 1 करोड़ Per Month business तक पहुंचेंगे। मैंने कहा हम कहीं भी हैं वहां से 1 करोड़ Per Month business तक पहुंचने की जर्नी को पूरा करेंगे। कुछ लोग 90 डेज में करेंगे, कुछ लोग 45 डेज में करेंगे, कुछ लोग 120 डेज में करेंगे, कुछ लोग 365 डेज में करेंगे। पर उस दिन से हम काउंट करेंगे जब 1 करोड़ की सेल आपकी लगातार होने लग जाएगी। उस ट्रैक तक हमें पहुंचना है और ये विश्वास आपको मन में जगाना होगा। नेक्स्ट, डिफाइन योर कस्टमर। लोगों को ये पता ही नहीं होता कि मेरा ग्राहक कौन है। आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं ना, उसके ग्राहक अलग-अलग कैटेगरी के होते हैं, कैटेगरी 1, कैटेगरी 2, कैटेगरी 3। आपको डिफाइन अगर करना नहीं आता कि आपका ग्राहक किस कैटेगरी का है, या आपका प्रोडक्ट किस कैटेगरी का है, या आपकी प्राइसिंग किस कैटेगरी की है, या आपके ब्रांड की पोजिशनिंग किस तरह की है, तो आप कभी भी राइट कस्टमर तक नहीं पहुंच सकते। कहते हैं ना कि दो तरह के व्यक्ति हैं, एक को तैरना आता है और एक को तैरना नहीं आता। अगर दोनों को पानी में गिरा दिया जाए ना, तो जिसको तैरना आता है वो बहुत आराम से अपने हाथ पर चलाएगा, लेकिन जिसको तैरना नहीं आता वो छटपटाएगा, उल्टे सीधे हाथ पर मारेगा, पूरी बॉडी को हिला डालेगा, लेकिन उसके बाद भी तैर नहीं पाएगा। क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता कि एफर्ट कितना करते हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि राइट डायरेक्शन में एफर्ट करते हैं या नहीं। तो हम बात करेंगे कि कस्टमर को कैसे डिफाइन करना है कि राइट कस्टमर कौन है जो आपके प्रोडक्ट को बाय करेगा, इस विषय पर हम बात करेंगे। अब राइट कस्टमर डिफाइन हो गया कि भाई ए, बी या सी, इन तीन कैटेगरी में से बी कैटेगरी का मेरा क्लाइंट है या सी कैटेगरी का क्लाइंट है या ए कैटेगरी का है, तो उससे संबंधित लीड कैसे जनरेट करनी है। फ्रेंड्स, मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी ही आपके business को नेक्स्ट लेवल लेकर जाएगी। चाहे वो लक्ष्मी निवास मित्तल हो, चाहे वो धीरूभाई अंबानी हो, चाहे वो अडानी हो, चाहे वो टाटा हो, चाहे बजाज हो, चाहे बिरला हो, कोई भी हो, हर एक व्यक्ति का व्यापार केवल एक ही चीज़ पर टिका है और वो है sales. अगर सेल नहीं होगी तो बड़े से बड़े प्लांट बंद हो जाएंगे। अरे टाटा नैनो नहीं बिकी, टाटा नैनो नहीं बिकी तभी तो रतन टाटा जी ने नैनो का प्लांट बंद किया है ना। लेकिन टाटा नेक्सॉन बिकी, इसलिए टाटा नेक्सॉन का प्रोडक्शन बढ़ा दिया और प्लांट में और मशीन लगा दी। तो डिपेंड करता है sales पर, और sales किस पर डिपेंड करती है? मार्केटिंग पर। मार्केटिंग किस से बात क्या आता है? Leads. और लीड का यही सही तरीके से फॉलोअप नहीं हुआ तो आप कभी भी business को नेक्स्ट लेवल ले जा ही नहीं सकते। लीड का कन्वर्जन होना बहुत जरूरी है। और देखो, मैं उन business कोचेज या मोटिवेशनल स्पीकर्स में नहीं हूं कि से जो लीड कन्वर्जन का रेशियो मेरा वन इज टू वन है। दुनिया का सबसे गलत सिद्धांत है, ऐसा हो ही नहीं सकता।
कि आप एक आदमी से मिलते हो, सेल करते हो, दुनिया में जितने आदमी से मिलोगे सेल करोगे ही करोगे। अरे क्लाइंट की भी तो ड्रीम, डिजायर, डेस्टिनी होती है, आपके प्रोडक्ट की भी तो कैटेगरी होती है, प्राइस की भी तो कोई लिमिट होती है। तो यहाँ पर फॉलोअप की राइट स्ट्रेटेजी, अगर पाँच परसेंट से लेकर दस परसेंट तक कन्वर्जन भी हो तो वो भी अच्छा कन्वर्जन माना जाता है, लेकिन अगर स्ट्रेटेजी ठीक हो तो बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पचास तक पहुंचा जा सकता है। हर स्ट्रेटेजी मैं बताऊंगा जो हमने हमारी कंपनी में लगाई, और पूरी स्ट्रेटेजी को डेवलप करने में आठ दस साल लग गए दोस्तों, क्योंकि कहते हैं ना कि जो लोग ये सोचते हैं कि हम तो अकेले दुनिया फतेह कर लेंगे, उनको लंबा समय लगता है, लेकिन अनुभव के आधार पर मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। sales का कन्वर्जन कैसे करना है, फॉलोअप आप कर रहे हैं, फॉलोअप करने के बाद जब आपकी डील नियर टू क्लोज हो तो कैसे उसको पिंच यहाँ करना है ताकि डील क्लोज हो और पैसा आपके अकाउंट में आए। ठीक है, sales तो आपने कर ली, लेकिन अब प्रश्न क्या उठता है कि माल बिक गया या सर्विस दे दी, अब उसकी डिलीवरी या उसका एग्जीक्यूशन कैसे किया जाएगा। अगर आप एग्जीक्यूशन एक्सपर्ट नहीं है तो भविष्य में आपको आने वाला business नहीं मिलने वाला। और आफ्टर सेल सर्विस हमें कैसे देनी है, sales के बाद कैसे नेटवर्क जनरेट करना है ताकि वही व्यक्ति बोनस के रूप में हमें रेफरल्स देना शुरू कर दे। और क्लाइंट का रेफरल बड़ा पावरफुल रेफरल होता है, है ना। और नेक्स्ट video में हम बात करेंगे क्या, इन सभी प्रश्नों को तो समझेंगे स्टेप बाय स्टेप, इसके सारे चैप्टर्स मैं आपको बताने वाला हूं। देखिए कहते हैं ना कि जितना ज़्यादा आप इन्वॉल्व होंगे उतने ज़्यादा आप प्रश्न पूछेंगे, जितने ज़्यादा आप प्रश्न पूछेंगे उतने ज़्यादा आपके प्रश्नों का जवाब आपको आने वाली वीडियोस में मिलेगा। ये कोई रिकॉर्डेड प्रोग्राम नहीं पड़ा हुआ कि उठा के मैं पचास video एक साथ डाल दूंगा, आप पूछते जाएंगे मैं बताता जाऊंगा। नेक्स्ट क्या इसका रोड मैप क्या होगा। अब कहते हैं ना कि भाई आपने यहां से गाजियाबाद, दिल्ली से गाजियाबाद जाने का मन तो बना लिया, लेकिन रोड मैप क्या होगा, जिस डेस्टिनेशन पर आप हैं वहां से अलग-अलग रास्ते निकलते हैं गाजियाबाद जाने के। ये पूरा गाजियाबाद है मान लो, आप यूं घूम के भी जा सकते हैं गाजियाबाद, है ना। आपने देखा है कि आपके अदर सिटी में होते हुए भी आप गाजियाबाद जा सकते हैं। तो रोड मैप क्या होगा ताकि आपको कम समय में बड़ी उपलब्धि हासिल को, वो पूरा रोड मैं आपको बताने वाला हूं। और आपके मन के जितने भी मिथ हैं वो सारे मिथ हम लोग ब्रेक करेंगे, और मिथ ब्रेक करने के बाद बिल्ड करेंगे एक ऐसा बिलीफ सिस्टम जो आपको काबिल बनाएगा कि हाँ मुझे करना ही करना है। Yes sir, I am ready to take next step beyond imagination. And how to build team. कहते हैं ना बड़े से बड़े लक्ष्यों को हासिल किया जा सकता है यदि आपकी टीम सही तरीके से परफॉर्म करे। तो वो टीम कैसे बिल्ड होगी ये भी मैं आपको सिखाने वाला हूँ। फ्रेंड्स, कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इस बार बिल्कुल यूनिक कंटेंट में लेकर आया हूं आपके लिए, ताकि आप अपने सपनों को साकार कर सकें और आप आगे बढ़ेंगे, तेजी से डेवलप होंगे। तो जब मेरी कंपनी आईपीओ में लिस्ट होगी तो आप जैसे इन्वेस्टर ही तो शेयर खरीदेंगे। इसी उम्मीद के सहारे मैं आपके साथ हमेशा बना रहूंगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।